जैसे मैं हमेशा बताता हूँ कि मतलब पहाड़ में हर कुछ दिन हर कुछ नया होता है और जो हमें पता नहीं चलता है, लेकिन हमें वो चीज़ों को थोड़े थोड़े छोटे छोटे रूप में दिखाई देती है। और आ, अभी मतलब मैं Chandrapuri जा रहा हूँ, तो Chandrapuri में दरअसल मेरा कुछ काम है, कुछ डॉक्यूमेंट मुझे सबमिट करने मेरे मम्मी के, तो वहाँ पे जा रहा हूँ। और आज सुबह सुबह निकला हूँ और कल बारिश हुई थी तो उसके बाद जो मौसम है वो काफ़ी ठंडा हो गया। तो उस ठंडे मौसम में Chandrapuri की ओर निकले हैं और देखते हैं क्या रास्ते में क्या क्या कुछ नया मिलता है, क्योंकि हर रोज़ जब भी पहाड़ी रास्तों पे जाते हैं तो कुछ ना कुछ नया ही मिलता है। आ सुब्बू कब जानो तू है? कब जानो बाजार? चल चल बाजार चल चल ना चल ना यार चल ना। हाँ बाजार जा Chandrapuri. क्या हाँ ध्यान होता है, सही है। जब आप गांव में मार्केट जाते हैं तो दरअसल हर कोई मार्केट नहीं जा पाता है क्योंकि काफ़ी दूर होता है, तो लोग मतलब किसी दूसरे जो मार्केट जा रहा होता है उससे सामान मंगा देते हैं। तो वैसे ही भाभी ने मुझसे भी मंगाया, अंगूर मंगाए उनके लिए, बच्चों के लिए। तो चलो फाइनली मार्केट की ओर चलते हैं और मम्मी भी आ रही है थोड़ा दूर तक, और देखते हैं कहाँ पे है मम्मी, और फिर मार्केट की ओर चलते हैं। तो अभी मतलब उसके बाद मैं वहाँ पे आया था, फिर भैया का फ़ोन आ गया था, तो भैया से काफ़ी देर बातें की और उसके बाद ऐसे डिस्कस चल रहा था। तो हाँ फिर मैं बीच में वीडियो थोड़ा काफ़ी लंबा टाइम लग गया था, तो जिससे काफ़ी मतलब एरिया मिस हो गया बीच का। तो वैसे आपने ये एरिया काफ़ी बार देखा हुआ है। तो अभी मैं अजयपुर के पास में पहुंच गया हूँ, मतलब पास क्या आगे निकल गया हूँ थोड़ा सा। और ये है अजयपुर गांव यहाँ पीछे। तो इसके बाद यहाँ नीचे से आता है सेरा गांव और उससे आगे आता है Chandrapuri. तो हाँ तो अभी धूप भी काफ़ी हो रही है और उसके अलावा हाँ, मतलब ये वाला जो रास्ता है वो थोड़ा जंगलों का भी है और शायद इधर कोई बॉल खेलता है तो बॉल भी अटकी हुई है वहाँ पे। और ये वाली जो बेल है ये है काले हिसौल की। ओ, इसने बैग भी पकड़ लिया था। तो ये वाली जो बेल है, ये वाली, ये काले हिसौल की है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। और चलो फिर जल्दी से सिरा गांव के पास चलते हैं और उसके बाद आपको कोई लोकेशन दिखाते हैं। और ये देखिए, ये यहाँ पे मतलब काफल का पेड़ है और ये यहाँ का सबसे बड़ा काफल का पेड़ है, क्योंकि मतलब मुझे बाकी मैं जंगलों में तो गया नहीं हूँ, लेकिन जब भी मैं इस रास्ते पे आता हूँ तो ये वाला मुझे यहाँ का सबसे बड़ा काफल का पेड़ दिखाई देता है। और मुझे लगता है कि ये वाला बहुत ही ज़्यादा पुराना काफल का पेड़ होगा, होगा क्या है। और ये वाला भी था, तो ये वाला सूख गया है, पता नहीं कैसे सूखा है। तो थोड़ा सा आगे आने के बाद मैंने एक चीज़ गौर की है और सोचा कि वो चीज़ आपको दिखाऊं। तो काफ़ी टाइम पहले हम मतलब गाय के साथ आते थे और उनको जंगल में लेके जाते थे। तो अभी मतलब मैंने यहाँ पे देखा कि कुछ लोग बकरियाँ चरा रहे और यहाँ पे ऊपर गाय को छोड़ा गया है, तो वो अभी चरने के लिए छोड़ी है। तो यहाँ पे अब आपको छोटी सी बकरी के मेमने को मेमने बोलते हैं, तो बकरी के बच्चे दिखाते हैं। तो वो भाग गए ऊपर, तो पहले ही देखते देख के तो हाँ चलते हैं। ले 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 ले। तो यहाँ पे काफ़ी सारी बकरियाँ थी। तो जिस टाइम मैं ऊपर से आ रहा था उस टाइम वो रास्ते में थी, तो मैंने सोचा चलो एक आध के साथ खेल लेंगे, लेकिन जब मैं वहाँ पे आया तो वो सारे भाग गई थी ऊपर की साइड और सारी चरने के लिए छोड़ी गई है। तो मैं वही कहानी बता रहा था, जब हम बचपन में थे तो हम भी गाय के साथ ऐसे जाते थे उनको चराने के लिए, फिर सीधे दिन में आते थे खाना खाने और उसके बाद शाम को फिर जाते थे उनको लेने के लिए। तो मतलब दिन भर उन्हीं के साथ रहते थे और उस टाइम पे मतलब हाँ वो हमारे लिए एक खेल टाइप का हो जाता था, क्योंकि उनको चराने के लिए लेके जाओ वो तो चरती रहेंगी अपने आप और हमें कुछ करना नहीं है, बस हमें उन्हें देखना है कि वो किसी की जो फसल वगैरह ना खाए, तो उसको मेरी लैंग्वेज में बोलते हैं उजाड़, तो वो किसी का उजाड़ ना खाए, तो वो चीज़ होती है।
और फाइनली मैं पहुंचा हूँ सेरा गांव के पास में, और यहाँ से मतलब Chandrapuri थोड़ा पास ही में है। तो जैसे मैं हमेशा बताता हूँ कि मतलब पहाड़ में हर कुछ दिन हर कुछ नया होता है और जो हमें पता नहीं चलता है, लेकिन हमें वो चीज़ों को थोड़े थोड़े छोटे छोटे रूप में दिखाई देती है और उन्हें हमें बड़े गौर से देखना पड़ता है। तो आज मुझे मतलब ऐसे ही कुछ नया दिखा और मैं आपको दिखाता हूँ कि मुझे क्या दिखा है। तो ये देखिए, ये मतलब पीछे नई सड़क का निर्माण हो रहा है और मतलब ये यहाँ से नई सड़क आ रही थी और मेरा बिल्कुल ध्यान नहीं गया, लेकिन मैं अपने मन में चल ही रहा था। तो अचानक मैंने देखा तो मैंने कहा रोड तो यहाँ थी नहीं और ये नई चीज़ मतलब कब हुई तो इसका मुझे पता ही नहीं चला। और ये रोड जा रही है डिंडिया गांव में, जो मेरे गांव के ऊपर जो छोटा सा गांव है, और उस पर मैंने एक वीडियो भी बनाई है और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसकी लिंक आपको ऊपर हाई बटन पे शो हो रही होगी। तो मतलब मैंने बोला कि ये नई चीज़ क्या दिख गई है, और फिर मुझे पता चला कि यार मतलब सुनने में आया था कि एक नई सड़क आ रही है जो डिंडिया वाली रोड पे कनेक्ट होगी। तो हाँ, मैंने कहा चलो अच्छा है कि मतलब वो लोग भी मतलब शॉर्ट से Chandrapuri जा सकते हैं, लेकिन चलो उनके लिए तो यही वाला शॉर्ट पड़ेगा शायद, हाँ शायद पता नहीं कौन सा रूट वो लेते हैं, फिर फ़ायदा उतना नहीं होता है। चलो सेम ही है दोनों जगह जितना भी पड़ेगा। तो यहाँ पे गेहूं की कटाई भी चल रही है और लोग अपने काम धंधों पे लगे हुए हैं, कोई अपने गेहूं की कटाई कर रहा है, कोई घास निकाल रहा है, सारे अपने काम पे लगे हुए हैं। तो चलो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। और काफ़ी लंबा सफ़र तय करने के बाद अभी फाइनली पहुंचा हूँ Chandrapuri के सिरे में, और यह है Chandrapuri वालों के खेत है पूरे। तो यहाँ पे आ, मतलब आके काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि ये खेत ना थोड़ा सीधे टाइप में है। मतलब हमारे गांव में देखोगे तो मतलब ऐसे सीधे नहीं दिखाई देते, वो यूँ यूँ नीचे को दिखाई देते हैं। मतलब ऐसा लगता है जैसे सामने वाले खेत हैं बस ऐसी जो घरों के नीचे भी हैं, तो ऐसे वाले खेत तक होते हैं हमारे यहाँ पे। मतलब एक खेत की बराबरी में कोई खेत नहीं होता, एक होता है सीधे उसके नीचे दूसरा खेत होता है, फिर ऐसी सीढ़ी टाइप की होती है। लेकिन यहाँ पे मतलब सीढ़ी भी है मतलब, लेकिन उतनी ज़्यादा नीचे नहीं है जितने हमारे घरों के पास होते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आके मतलब बहुत अच्छा लगता है। तो और नीचे है Chandrapuri. चलो फाइनली पहुँच गया। और वैसे बहुत ज़्यादा धूप हो रही और आपको दिखाई दे रहा हो कहीं कहीं पे गेहूं भी काट दिए हैं और कहीं कहीं पे रखे गए हैं, क्योंकि अब तो गेहूं काटने का टाइम भी आ गया और हमारे गांव में भी गेहूं की कटाई स्टार्ट हो चुकी है। तो बहुत जल्द तब गांव के जो गेहूं भी है वो ख़त्म हो जाएंगे और उसके बाद मतलब धान की जो प्लांटेशन है उसकी तैयारी होगी, फिर आ, खेतों में हल लगेगी, फिर रोपाई होगी, तो काफ़ी चीज़ें। और चलो फिर अब मिलते हैं आपको सीधे Chandrapuri पे, और उसके बाद देखते हैं कि मतलब क्या होता है और वो वहाँ पे आए हैं या नहीं आए हैं। हाँ, पहले मम्मी को कॉल कर लेता हूँ कि तुमने उन्हें बताया कि नहीं बताया कि मैं Chandrapuri आ रहा हूँ, और उसके बाद देखते हैं सारी कार्रवाई क्या होती है। तो फाइनल Chandrapuri मार्केट में तो पहुँच ही गए, लेकिन आ, वो उनका फ़ोन लगा नहीं और वो हमको जो है अभी मिलेंगे नहीं। और अब देखते हैं कि मतलब क्या करते हैं, थोड़ा वेट करते हैं और फिर मम्मी को कॉल करते हैं और उसके बाद पूछते हैं कि वो कहाँ पे है, और देखते हैं मिलते हैं कि नहीं हमें। तो अभी मैं आया था अजय पवार जो हमारे बड़े भाई साहब है, इनकी दुकान पे आया था, और यहाँ पे मेरा थोड़ा कुछ काम था, मम्मी की थोड़ा पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो निकालनी है और उसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं तो उनकी भी थोड़ा टू कॉपी करनी है। तो उसके बाद ये वाला काम निपटा के, और ये दुकान जो है Chandrapuri मार्केट से थोड़ा सा ऊपर है और ये रास्ता जाता है बट इंटर कॉलेज वाला, तो इस वाले रास्ते पे है। और अभी यहाँ पे बैठे हुए हैं, फिर फ़ोटो तो निकल गई है और भैया जो है फ़ोटो की कटिंग कर रहे। तो इसके बाद अब मार्केट में जाएंगे और वहाँ पे वो डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, फिर चलेंगे हम घर की ओर। तो फाइनली फिर से पहुँच ही चुके हैं अपने घर पे। और आ, मतलब आज मार्केट में मतलब मेरा कोई ऐसा प्लान था नहीं कल का कि मैं आज मार्केट जाऊंगा, लेकिन अचानक ही मेरा सुबह उठ के प्लान बना कि मम्मी ने बोला कि तुझे मार्केट जाना है, तो मैं मार्केट चला गया। और अभी मतलब मैं घर जा रहा हूँ और मार्केट से वापस आ गए। तो आपको ये मार्केट का ब्लॉग कैसा लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और उसके अलावा जो मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलना कि आपको ये ब्लॉग कैसा लगा। और जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो उसके साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि जब आप बेल आइकन को नहीं दबाते तो आपको जो नेक्स्ट अपडेट होते हैं वो मिस हो जाते हैं। तो उन अपडेट्स को मिस मत करें और देखते रहें namaste garhwal फैमिली के साथ जुड़ते रहें और ऐसी ही अपनी एक अलग सी बड़ी सी कम्युनिटी बनाते चलेंगे। और उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है, क्या मतलब बात का प्लान होता है कि मतलब ऐसी ही जो pahadi lifestyle की वो ब्लॉगिंग चलती रहेंगी या मतलब ब्लॉग्स में कुछ चेंजेस आएंगे, क्योंकि उसके लिए थोड़ा टाइम है, थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा मतलब कुछ देखेंगे, कुछ नया करेंगे टाइम के साथ, जैसे जैसे मतलब हमारी कम्युनिटी बड़ी होती जाएगी वैसे वैसे कुछ अलग करने की कोशिश करेंगे। और तब तक के लिए लेते हैं अलविदा और मिलते रहेंगे ऐसे ही बेहतरीन ब्लॉगों के साथ।